Hello friends, welcome back my YouTube channel. आज मैं आप सबके सामने ये दो कलर की ऊन में बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बताने वाली हूँ बनाने के लिए। देखिए, फ्रंट में कुछ ऐसे नज़र आ रहे हैं और बैक साइड से कुछ ऐसे नज़र आ रहे हैं, तो उलझन बिल्कुल भी नहीं है। तो आप इसे ना छोटे बेबीज़ के टोपी वगैरह बना सकती हैं, स्वेटर बना सकती हैं। बहुत ही प्यारा नज़र आने वाला ये डिज़ाइन है, जैसा कि आप देख पा रही होंगी। तो इस वीडियो को मैं आज स्टार्ट करने वाली हूँ, तो चलिए हमारे साथ साथ आप भी बनाइए और मैं आपको स्टार्टिंग से बना करके बताऊँगी कि आप कैसे इस डिज़ाइन को बना सकती हैं। तो फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बनाना बहुत ही आसान है। यहाँ पर मैंने दो कलर का ऊन ले रखा है और ये एक वाइट कलर का मैंने बॉर्डर बना लिया है। अब जो है इसमें मैं पैटर्न अप्लाई करूँगी, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, स्टार्टिंग से मैं आपको बता रही हूँ। इस तरीके से पहले फंदे को हमें क्या करना है, जैसे ही आपने बॉर्डर कंप्लीट कर लिया ना, आपको अलग कलर का उसमें ऊन को ऐड कर लेना है, जोड़ लेना है। तो इस तरीके से मैंने ब्लैक एंड वाइट कलर का ऊन सेलेक्ट किया है, क्योंकि रेड एंड वाइट मैंने पहले ही बना रखा था इस वजह से। तो देखिए, पहले फंदे को हम इस तरीके से बिनेंगे और दूसरे फंदे और तीसरे फंदे, तीसरे फंदे को हमें स्टार्टिंग से ही सीधे बीन लेना है। अब चौथे फंदे को हमें ऐसे स्किप कर लेना है, उतार लेना है दूसरी सिलाई में। वापस से हमें तीन फंदे ब्लैक वाले ऊन को ही लेके, एक ही ऊन लेके जा रही हूँ, ये वाइट वाले ऊन को मैं ये इधर ही रख रही हूँ। वापस से तीन फंदे सीधे बीनेंगे, एक दो और तीन, वापस से एक फंदे को स्किप करेंगे, फिर से एक दो तीन। तो ये पहली सिलाई है हमारी राइट साइड से। तो इसी तरीके से बीन के हमें पूरा कंप्लीट कर लेना है। तीन फंदे को बीनना है, एक को स्किप करना है, मतलब दूसरी सिलाई में ट्रांसफ़र कर लेना है, फिर तीन फंदे को बीनना है और एक को ट्रांसफ़र कर लेना है। तो आपने जितने भी फंदे ले रखे हैं ना, हंड्रेड टू हंड्रेड, उसको इसी तरीके से आपको बीन लेना है और कर लेना है कंप्लीट। तो मैं पूरी सिलाई बीन लेती हूँ, आप भी कर लीजिए पूरी सिलाई कंप्लीट। तो फर्स्ट रो हमारा राइट साइड से हो गया है कंप्लीट। अब हम आ जाएंगे बैक साइड से सेकेंड रो। सेकेंड रो में भी हमारे पास एक ही ऊन इधर है ब्लैक कलर का, तो उसी को बीनना है। तो क्या करना है ना, ये वाइट वाले हमने पहले सिलाई में फर्स्ट रो में स्किप किए थे, तो सेकेंड रो में भी बैक साइड से हमें इसे स्किप करना है, बीनना है नहीं है। जैसे ये पहले फंदे को उतारे ना, ये अलग कलर का ऊन है फंदे, उसे भी उतार लेंगे ऐसे। और बाकी जो तीन फंदे हैं ना, इसे उल्टा बीन लेंगे, एक दो और ये तीन। ये सेकंड सिलाई है बैक साइड से। फिर दूसरे अलग कलर का ऊन आ गया तो उसको भी हमें उतार लेना है। वापस से तीन फंदे को उल्टा बीनना है, एक फंदे उतारने हैं। तो ये हो गया हमारा सेकंड सिलाई बैक साइड से। तो इसे भी आपको कर लेनी है कंप्लीट।
मैं हर डिज़ाइन जो है ना स्टार्टिंग से बना करके आपको बताती हूँ कि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, कोई दिक्कत ना हो बनाने में। फिर भी कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकती हैं, मैं आपको इस डिज़ाइन के बारे में बताऊंगी। तो देखिए सेकंड सिलाई हमारा बैक साइड से हो गया कंप्लीट। ऐसे सेकंड सिलाई हम बीन लेने के अब आ गए हम थर्ड सिलाई में। सेकंड सिलाई हो गई कंप्लीट। अब हम जब थर्ड सिलाई बीनेंगे ना तो क्या करेंगे, वापस से हमारा ये ब्लैक वा-, सॉरी वाइट वाला ऊन इधर ही रहेगा और ब्लैक वाले ऊन से हमें बीनना है। तो देखिए इस तरीके से एक फंदा उतार लीजिए या फिर उल्टा बीन लीजिए। इसमें हमें क्या करना है ना, सभी फंदे उल्टे बीन लेना। ये जो हमने स्किप किया हुआ है इसे भी वापस से उल्टा बीन लेना है। देखिए सभी फंदे उल्टे उल्टे बीन करके कर लेंगे कंप्लीट। इसमें कोई भी फंदा हमने उतारा नहीं है, स्किप नहीं किया है, सभी फंदे को उल्टा उल्टा ही बीनना है। तो इसे कर लेते हैं कंप्लीट। तो थर्ड सिलाई हो गई कंप्लीट। अब हम आ जाते हैं फोर्थ सिलाई में बैक साइड से। तो क्या करना है, वापस से सभी फंदे उल्टे बीन लेंगे। ऊन हमारा एक ही कलर का है तो उसी से हमें बीनना है और वापस से सभी फंदे को उल्टा उल्टा बीन करके आ जाना है हमें राइट साइड में। तो इस तरीके से सभी फंदे को उल्टा बीन लीजिए। तो फोर्थ सिलाई भी हो गई हमारी कंप्लीट और कुछ इस तरीके से हमारा ये पैटर्न नज़र आएगा। अब फिफ्थ सिलाई में क्या करना है, ये ब्लैक वाले फंदे को ऊन को छोड़ देना है। और एक बात का ध्यान रखना, जो ये वाइट वाले फंदे हैं ना, इसके दोनों एक एक फंदे को, दोनों साइड के फंदे को, ये जो तीन कलर, तीन फंदों में हमने ब्लैक बनाया था उसको हमें इस तीनों को बनाना है वाइट और इसे हमें स्किप करना है। जैसे कि देखिए पहले फंदे हम यहाँ पे बीन लेते हैं। अब हमें ब्लैक कलर का ऊन को छोड़ देना है और लेना है बेस का कलर। एक फंदा हमें बीनना है, एक फंदे को स्किप कर लेना है। फिर तीन फंदे हमें बीनेंगे, एक दो तीन। देखिए ये वाला फंदा जो पहले बीने थे वो बीच में आएगा और फिर ये तीन फंदों के बीच वाले को हमें एक फंदे को स्किप कर लेना है, उतार लेना है। एक दो तीन, वापस से एक दो तीन, चौथे फंदे को उतारना है, फिर तीन फंदे को सीधा बीनना है, एक दो तीन, फिर चौथे को उतारना है, तीन को बीनना है, एक, दो, तीन। तो इस तरीके से ना पूरी सिलाई हमें बीन करके राइट साइड से कर लेनी है कंप्लीट। ये ध्यान रखिए कि ये पैटर्न जो है ना हमारा रिपीट हो रहा है अब। जैसे स्टार्टिंग से बताए थे ना, बस वैसे ही आपको करना है। तो पहले हमने यही बताया था आपको कि तीन फंदे बीनना है और एक फंदे को स्किप करना है, उतार लेना है। तो देखिए आपको ये पैटर्न नज़र आ रहे होंगे। अब हमें बैक साइड से हमने क्या बताया था सेकेंड रॉ को बनाने के लिए, तो ये तीन फंदे जो हमने अलग कलर का, सॉरी बेस का कलर लिया है वाइट, उसको हमें उल्टा बीनना है। एक, दो, तीन, और ये ब्लैक कलर का ऊन जो है इसे उतार लेना है। एक, दो, तीन, वापस इसे स्किप कर लेना है। ये सेकंड सिलाई है राइट साइड से। एक, दो, तीन, इसको उतार लेना है। एक, दो, तीन, ब्लैक कलर का जो है ऊन उसको हमें स्किप कर लेना है। तो ये हो गया सेकंड सिलाई हमारा कंप्लीट। अब हमें थर्ड सिलाई में क्या करना है, इन सभी फंदों को उल्टा उल्टा बीनना है राइट साइड से। देखिए ये लेंगे और सभी फंदों को उल्टा बीन लेंगे। इसमें कोई भी फंदा उतारेंगे नहीं और कोई गिनेंगे भी नहीं, सभी फंदों को हमें उल्टा ही बीन लेना है इस तरीके से। तो मैं कर लेती हूँ कंप्लीट, आप भी कर लीजिए। तो ये हो गया ना कंप्लीट। अब हमें वापस से बैक साइड से सभी फंदों को उल्टा उल्टा बीन लेना है। तो दो कलर के ऊन से मैंने रिपीट करके आपको दिखाया है, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। अगर फिर भी हो रही है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप मुझे कमेंट करके पूछिएगा, मैं आपको आंसर करूँगी। सो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मैंने एक, दो, तीन और ये चार, चार पैटर्न बना करके आपको दिखाए हैं और ये बहुत ही प्यारा लग रहा है देखने में, जैसा कि आप भी देख पा रहे होंगे। तो ये दो कलर के मैंने ऊन में बनाए थे और ये मैंने चार, एक red and white and black and white. आपको जो पसंद आता है उस कलर में आप इस डिज़ाइन को बनाइए और अपने बेबी को पहनाइए। बच्चे हों बड़े हों, आप इस डिज़ाइन को हर के स्वेटर में अप्लाई कर सकती हैं। तो उम्मीद करेंगे आप सभी को ये डिज़ाइन प्लस ये वीडियो हेल्पफुल लगे होंगे। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जिन्होंने कर रखा है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video. Thank you, bye bye.